दर्शकों, यूं तो मैं देश दुनिया की खबर और भारतीय राजनीति की खबरों को लेकर आप लोगों के सामने अक्सर उपस्थित होती हूं, लेकिन आज की इस खास पेशकश की वजह कुछ और है। वजह है प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने किस तरह bharat की राष्ट्रीय राजनीति का काया पलट कर दिया है, congress को बीमार लाचार की तरह कर दिया है। साथ ही वजह है कि किस तरह जिस खेल के मैदान में congress bjp प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के साथ राजनीति राजनीति खेलना चाहती थी, उस खेल के मैदान को ही प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने पलट डाला है, बदल दिया है और साथ ही तैयार किया है एक नया खेल का मैदान, जिस खेल के मैदान में congress का bjp को टक्कर देना लगभग नामुमकिन हो जाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी खेल के मैदान के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही बात करेंगे जो नेशनल नैरेटिव congress ने bjp के खिलाफ साल 2024 के लोकसभा चुनाव में लड़ने के लिए तैयार किया था, उसी, उसी नेशनल नैरेटिव को इन राज्यों, इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद bjp ने देखा जाए तो एक तरह से ध्वस्त कर दिया है, परास्त कर दिया है। अब सवाल ये, क्या अब congress नया कोई नेशनल नैरेटिव खड़ा कर पाएगी? क्या congress जो चार सालों, पिछले बीते चार साढ़े चार साल में नहीं कर पाई, क्या अब आने वाले छह महीनों में, पांच छह महीनों में कर पाएगी? दोस्तों, इन तमाम सवालों पर चर्चा करेंगे, साथ ही बात करेंगे पांचवें राज्य मिजोरम के रिजल्ट की, कि उसमें congress की स्थिति क्या रही, bjp की स्थिति क्या रही, कैसे bjp ने congress को पीछे छोड़ दिया। दोस्तों, इन तमाम सवालों पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। bharat की राष्ट्रीय राजनीति देखिए, देखिए दोस्तों, इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के रिजल्ट जो आए हैं उसमें मिजोरम का भी रिजल्ट आ गया, जिसमें bjp को मिली है तीन सीटें और congress को मिली है एक सीट। तो यहां पर भी bjp ने congress को मात दे दी, क्योंकि मिजोरम पिचासी से नब्बे प्रतिशत क्रिश्चियन की आबादी वाला क्षेत्र है, लेकिन फिर भी congress से अच्छी स्थिति यहां पर bjp की रही। क्या दोस्तों, bharat की राजनीति में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने राष्ट्रीय राजनीति का काया पलट कर दिया है। वो कैसे किया है? क्योंकि इससे पहले जो राजनीति हुआ करती थी, दशकों से चली आ रही है, जिस तरह से आजादी के समय से ही, आजादी के बाद से ही चली आ रही है, bharat के लोगों को जातियों में बांटा गया, खासतौर पर हिंदुओं को, क्योंकि हिंदुओं को ही जातियों में बांटा गया कि ये एससी है, ये एसटी है, ये ओबीसी है, ये जनरल है। इस तरह से bharat, जो bharat के hindu हैं, उनको जातियों के आधार पर बांट दिया गया और इसी का फायदा ये लोग लगातार उठाते रहे। लेकिन अब यहाँ पर जो ये जो चुनाव गए हैं, ये जो चुनाव आ, आने वाले हैं साल 2024 में, और इसके अलावा ये पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव गए हैं, पूरी कोशिश congress की ये रही कि जो bharat के लोग, ये जो hindu हैं, जातियों के आधार पर बटे हुए हैं, इनके बीच की दरार को और गहरा कर दिया जाए और ज्यादा इनके बीच में दरार को कुरेद कुरेद कर गहरा कर दिया जाए। लेकिन इसके विपरीत प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इन लोगों की इसी मानसिकता को, जो rahul gandhi congress OBC card खेल रहे थे, जातिगत जनगणना कराने की बात कर रहे थे और जातियों के आधार, जो जातियों के बीच भी जो लकीर है उसको और गहरा करना चाह रहे थे, इसी को मात दी। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के साथ ये लोग जिस मैदान में खेलना चाह रहे थे, राजनीति राजनीति, उसी मैदान को उन्होंने बदल दिया और तैयार किए और तैयार किए वर्ग, लाभार्थी वर्ग, महिला वर्ग, इसलिए इसके अलावा गरीबों का वर्ग, इस तरह के वर्ग तैयार कर दिए, जिसमें लाभार्थी वर्ग में सभी लोगों को बिना जाति देखे, बिना कुछ भी चीजें देखे सभी लोगों को लाभ मिले, चाहे वो कृषि योजना हो या फिर अन्य योजनाएं, टॉयलेट की योजना, आवास योजना, इस तरह की योजनाओं में जितने भी जनधन योजना, केंद्र सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई गई, ना कोई जाति देखी गई, ना कोई आ, बाकी चीजें देखी गई और सभी को इसका लाभ मिला। इसके अलावा गरीबों के लिए खास तौर पर गरीबों का ध्यान रखा गया। इसके अलावा घर की महिलाएं, जिन्हें जिन्हें घर का मेन, जो जिनके हाथ में जिम्मेदारी होती है घर की कमान संभालने की, घर को जोड़े रखने की, उन्हीं महिलाओं के नाम पर, महिलाओं को केंद्र केंद्रित रखते हुए ही जो केंद्र सरकार ने योजना चलाई उसमें सभी महिलाओं को ही केंद्रित रखा गया। वो कैसे? देखिए, जिस तरह से आवास योजना चलाई, घर दिए गए तो महिलाओं के नाम पर ही उनके रजिस्ट्रेशन किए गए, बैंक खाते अधिकतर महिलाओं के नाम पर ही खोले गए, टॉयलेट के लिए, टॉयलेट बनाने के लिए जो पैसे दिए गए वो भी महिलाओं के नाम पर ही दिए गए। अन्य जो योजनाएं थी उनमें भी जैसे गैस सिलेंडर दी गए, दिए गए, वो भी महिलाओं के नाम पर ही दिए गए। तो इस तरह महिलाओं को केंद्र में केंद्रित करते हुए ही यहाँ पर केंद्र सरकार ने ये जो सारी योजनाएं चलाई और यहाँ पर इन योजनाओं का असर ये हुआ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की तरफ लोगों की, गरीबों की जो विश्वसनीयता थी वो बढ़ गई मुकाबले congress की।
क्योंकि दोस्तों congress ने हमेशा ही ये जो राजनीति की है वादे करके मुकरने वाली की है। हमेशा ही वादे चुनाव से पहले तो कर दिए जाते हैं, लेकिन बाद में चार साल के लिए उन्हें भूल दिया जाता है, भूला भुला दिया जाता है, जिसके बाद जब अगले चुनाव करीब आ जाते हैं तो ये लोग लग जाते हैं कि भाई अब समय आ गया है, अब लोगों के मन में अपनी दोबारा जगह बनानी है, दोबारा उन्हें याद दिलाना है कि भाई हम भी हैं। जैसे अब राजस्थान में हुआ, राजस्थान में हमने देखा कि पिछले चार साढ़े चार साल से कोई कोई भी उन, जो राजस्थान की सरकार थी कुछ भी एक्शन नहीं ले रही थी, कुछ भी कर नहीं रही थी। लेकिन पिछले छह महीनों में इतनी योजनाएं अशोक गहलोत की सरकार ने चला दी कि भाई लोगों के वारे न्यारे कर दिए। और इस पर भी सोने पर सुहागा देने आ गई प्रियंका गांधी वाड्रा। उन्हें भी अशोक गहलोत ने बुला दिया कि भैया आओ और अब यहाँ पर लोगों को जरा बेवकूफ बना दीजिए। प्रियंका गांधी ने तो 6000 प्रति माह हर परिवार के एक व्यक्ति को देने तक की बात कर दी, लेकिन हुआ क्या? दरअसल दोस्तों ये लोग है ना, ये जो congress पार्टी है अपने अतीत से कुछ नहीं सीखती है। याद कीजिए साल 2019 का जो चुनाव था वो, जिसमें यहां पर rahul gandhi ने साफ तौर पर जनता को बोल दिया था कि अगर हमारी सरकार बनेगी तो 6000 रुपए प्रति माह ये लोग पैसे देंगे हर परिवार के एक व्यक्ति को। लेकिन उसी के विपरीत उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने हर किसान से एक वादा किया था कि किसान सम्मान निधि के तहत उन्हें हर महीने 500 रुपए मिलेंगे। लेकिन यहां पर लोगों ने विश्वास नहीं दिखाया rahul gandhi के उन 6000 रुपयों पर, क्योंकि लोगों को पता है कि भाई ये व्यक्ति, ये लोग, ये congress तो सिर्फ चुनावी चुनावी राजनीति करते हैं, चुनाव में ही ये hindu बन जाते हैं, कोट के ऊपर जनेऊ पहन लेते हैं, चुनाव में ही ये बड़े-बड़े वादे कर देते हैं, जिसके बाद जनता मोहित होकर इनको वोट तो दे देती है, लेकिन फिर चार साढ़े चार साल ये जनता का मुंह नहीं देखते हैं, जनता की कोई खोज खबर नहीं लेते हैं। तो इसी का फल मिला, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi पर लोगों की विश्वसनीयता बढ़ी, उनके 500 रुपए देने पर किसानों को लोगों ने विश्वास किया, विपरीत इसके कि rahul gandhi पर वो विश्वास करते। लेकिन यहां पर भी इस चीज से ये लोग कुछ नहीं सीखते हैं, क्योंकि देखिए जिस तरह से लाभार्थी योजना केंद्र सरकार लेकर आई, modi जी लेकर आए, उसका तोड़ इन लोगों ने क्या निकाला, उसको तो उसका तोड़ निकाला कि भाई यहाँ पर modi जी के इस लाभार्थी योजना को तोड़ना जरूरी है, इसके लिए ये ले आए रेवड़ी कल्चर, फ्री के रेवड़ी कल्चर, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने नकारा नहीं, क्योंकि अगर यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi इसको इग्नोर कर देते तो ये बड़ा एक सिक्का साबित हो सकता था congress के लिए।
लेकिन राजनीति modi जी की यही खासियत है कि वो अपने जो विपक्षी द्वारा चली गई एक एक चाल पर नजर रखते हैं, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, उन सभी को बारीकी से परखते हैं और अगर वो दिखती है कि जरा भी ये खतरा बन सकती है BJP के लिए, modi जी के लिए, तो उस पर तुरंत ही वार करते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ। तो लगातार जिस तरह की चीजें congress करती आई है, अब लोगों को समझ आ गया है और लोगों की विश्वसनीयता congress की तरफ से शिफ्ट हो गई है, खत्म सी हो गई है। और modi जी पर जो आज के लोगों की विश्वसनीयता है वो उनके काम को लेकर ही है। खैर, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो ये तीन राज्यों में BJP की जीत हुई है, आप देखेंगे ना तो यहाँ पर जो ये कार्ड खेल रही थी congress, ओबीसी कार्ड और जातिगत जनगणना कराने की कार्ड, कराने का कार्ड, जो एक नेशनल नैरेटिव गढ़ रही थी कि यही है, यही है, हमें काम आएगा साल 2024 के लोकसभा चुनाव में, इसी हथियार को परास्त कर दिया है। क्योंकि इन तीन राज्यों में जहां पर BJP की जीत हुई है, 80% से ज्यादा आबादी ओबीसी, एससी, एसटी की है और यहां पर BJP की भारी बहुमत से जीत हुई है। तो यहां पर इस नेशनल नैरेटिव को तो पछाड़ दिया है BJP ने। लेकिन अब सवाल यही आता है, क्या अब congress पार्टी कोई नया नेशनल, नेशनल नैरेटिव गढ़ पाएगी? देखिए, ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि पिछले चार साढ़े चार सालों में कोई स्ट्रेंग, स्ट्रांग नेशनल नैरेटिव जो congress नहीं खड़ा पर, कर पाई, अब महज पाँच छह महीनों में क्या ही कर लेगी। तो यहाँ पर अब congress के लिए ये नामुमकिन वाली होने, होने वाली बात लगती है। और जो ये एक अस्त्र के तौर पर, एक हथियार के तौर पर ये जो नैरेटिव गढ़ा था congress ने, इसको तो भाई BJP ने परास्त कर ही दिया है। और सबसे बड़ी बात, जो दो राज्य, इन तीन राज्यों में जहां पर जीत हुई है BJP की, यहां पर दो राज्यों में जो congress के मंत्री थे वो पिछड़ा वर्ग के ही थे। और विश्वसनीयता यही तो होती है कि congress के जो नेता थे उन पर पिछड़ा वर्ग के होते हुए भी उन पर लोगों की विश्वसनीयता नहीं थी, जबकि BJP की तरफ विश्वसनीयता यहाँ पर लोगों की ज्यादा थी। तो यही कारण है जिस तरह से BJP को जीत मिली है, अपने काम, अपने श्रद्धा और लगन के साथ उन्होंने जो लोगों के हित के लिए काम किया है। और देखिए, एक सबसे बड़ा जो टर्निंग पॉइंट, जो कहते हैं कि गेम चेंजर पॉइंट है भारतीय राजनीति में BJP के लिए, वो है 81 करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन देना। ये आसान काम नहीं है। आज तक कोई राज्य सरकार भी ऐसा नहीं कर पाई है कि इतने लोगों को मुफ्त राशन दिया जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने लोगों के पेट भरने का काम किया है कि कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए। लोगों के पेट भरने का काम किया है कि गरीबों को किसी भी तरह, कम से कम गरीबों को अपने पेट की चिंता नहीं हो कि यहाँ पर हम अपना पेट कैसे भरेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने गरीबों का ख्याल रखते हुए ही 81 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने की सुविधा उपलब्ध कराई है।
तो जो लोग बोलते हैं कि भैया पेट्रोल इतना महंगा है, सब्जियां इतनी महंगी हो रही हैं, ये सारी चीजें इतनी महंगी हो रही हैं, कोई ये भी तो देखे कि कितनी सुविधाएं केंद्र सरकार उपलब्ध करा रही है। महंगा गेहूं खरीद के दो रुपए किलो में गेहूं जनता को दे रही है और अब तो खैर मुफ्ती दे रही है, चावल उपलब्ध करा रही है, दालें उपलब्ध करा रही है, तेल उपलब्ध करा रही है। ये हमारे आंखों देखी बातें हैं। जो हमारे आसपास के लोग इस तरह के लोग हैं, राशन लेकर आते हैं, वो मुफ्त में ही ये सारी चीजें अपने पेट भरने की सामग्री केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई योजना के द्वारा लेकर आते हैं। तो वाकई खुशी होती है इन चीजों को देखकर लोगों की विश्वसनीयता BJP की तरफ बढ़ रही है। अब यहां पर congress के लिए जो BJP ने कर दिया है वो ये कर दिया है कि हिमाचल प्रदेश को छोड़कर नॉर्थ india से एक तरह से देखा जाए तो congress का सफाया BJP ने कर दिया है। रही तमिलनाडु की बात, यानी कि साउथ india की बात, तो साउथ india में जो congress के सामने कॉम्पिटिटर हैं वो आगे अन्य लोग भी खड़े हैं, जैसे स्टालिन है, इसके अलावा टीडीपी है। अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नेता खड़े हैं, अलग-अलग पार्टियां खड़ी हैं जो congress के सामने खड़ी हैं। स्थानीय पार्टियां हैं, congress को टक्कर दे सकती हैं। इसी तरह अब congress का नॉर्थ india से सफाया हो चुका है और अब राष्ट्रीय राजनीति में भी congress को बड़ी मात देने की तैयारी के लिए जो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi हैं, BJP है, उन्होंने खेल का मैदान ऐसा तैयार कर दिया है, ऐसा चक्रव्यूह रच दिया है जिस चक्रव्यूह से निकल पाना अब congress के बस की बात लगती नहीं है। खैर, राजनीति में पहले से कुछ भी नहीं कहा जा सकता। राजनीति में पहले से कोई भी पुख्ता बात पूरी गारंटी के साथ नहीं कह-, कही जा सकती। तो अब जो आने वाले लोकसभा चुनाव है साल 2024 के, उन्हीं में पता चलेगा कि होता है क्या। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.